आप किछिन गाडनिंग को साथी जो लोग खेती कर रहे हैं, सबजियों की खेती हुगा रहे हैं, उसको बहुत आसान कर रहे हैं तो मैं जरूर चाहूंगी कि किस तरीके से आपने ये प्रयास शुरू किया, वो आप हमें बताएं यह ट्रेज होती है, यह लगाने लाइक ट्रे हैं, आप देखेंगे बिल्कुल हैल्दी ट्रे हैं, किसी तरह कोई इसमें डिजीज नहीं, डिजीज फिरी है, वाइरस फिरी है, बैक्टिरी है और यह जब यह प्लांट लगबग डेड़ से दो इंच का हो जाता है, तब यह ल जरूरी होती है, धूप देना भी जरूरी होती है, ताकि यह खेत में अगर धूप में जाए तो मरे ना, कि टाइम पर आप खुदी नोट कर रहे होंगे कि महलाओ ने या कुछ लोगों ने अपने छटों पर जो किचिन गार्णिंग का क्रेज एक नया कॉंसेप्ट जो लगबग एक साल में तीन फसल कम से कम ले नमस्कार दोस्तों मैं अंजू सिंग यूनीक फार्मिंग चैनल पर फिर से आपका स्वागत है तो दोस्तों आज हम आ गए आपकी फार्मिंग और किचिन कार्णिंग को आसान करने तो होता ही हो है कि लोग सबजिया लगाना तो च शोग जी अपने फार्माउस पर सब्जियों और फूलों की पौत तयार करते हैं तो इस वीडियो में उनसे जानने वाले हैं कि वह किस तरीके से यह पौत तरीके से वह तरीके से बहुत अच्छे से सवाइब हो पाता है और आपकी फार्मिंग और गार्णिंग आसान हो जा क्योंकि इस तरीके से किसान यहां से बल्क में पौध करीज सकता है जिसकी वज़े से यहां पर बीज लगाने की डारेक्ट बीज लगाने की यह बीज उगाने उसकी टेंशन से उसके मुक्ति हो सकती है और इसके साथ ही kitchen gardening जिसमें बहुत जादा बल्क में बीज मिलते हैं दुकान से वो एक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी क्योंकि यहां से वो लिमिटेड जितनी पॉद उने चाहिए वो यहां से लेकर जा सकते हैं तो चलिए जागा देरी ना करते हुए मिलते हैं अशोक जी से इससे पहले यद अभी तक आपने यूट्यूब चैनल यूनीक फ हो रही थी तो उससे हमें जितना पता चला तो आप किचिन गांटिन को साती जो लोगहेती कर हैं सबजी होगा रहे हैं उसको बहुत आसान करैं तो मैं जरूर चाहूंगी कि किस तरीके से आपने ये प्रयास शुरू किया वो आप हमें बताएैं बेसिकली हम पैदाई सी किसानी हैं, गाउं के रहने वाले हैं, नरसरी का काम था, हमने देखा था कि किसान के लिए जो बड़ी चुनोती है वो बीज को उगाना, और उगाने के बाद उसको खेतों में ट्रांस्पलांट करना, ये बड़ी मेहनत का काम था और इसमें बहुत सा कोई डिजीज नी होती, दूसरा उसमें 100% जर्मीनेशन होता है, तो ये हमने कोसिस की तीन साल पहले और इसका अच्या रिस्पोंस भी है, हम इसको पर्मोट करते हैं कि भी किसान जादा सी जादा सी जादा सीडलिंग से अपने खेतों में लगाए उसका टाइम भी बचेग और हेल्दी उसको कम कोष्ट में उपलब्द कराना, ठीक है, एक चीज हो रहे है, आज की टाइम पर आप खुदी नोट कर रहे होंगे कि महलाओ ने या कुछ लोगों ने अपने छटों पर जो किचिन गार्डनिंग का क्रेज, एक नया कॉंसेप्ट जो शुरू हुआ है, जोगज, 200-300-200 जोगज, जितनी भी टैरिस उसको मिलते हैं, उनमें वो किचन गार्डनिंग में सारी सबजीयां, बैंगां, टिमाटर, मिर्च, घिया, तोरी, सारी सबजीयां उपलब्द कराते हैं, अच्छे हाइब्रिड सीड के साथ कराते हैं, पहलाएं क्या आपको समस उनको अच्छे सीड मिलते हैं या बहुत किसी अच्य К cache के नहीं मिल पाते है, हलगी क्वालटी के पैकिंग मिलती है वह उगाते हैं उसमें फर्फ्रोट नहीं आते हैं डिजीस आज另外 कiona उनको थोड़ी दिक्कते हैs, हमार पास बहुत बल्क में और यूज में प्रोडेक तो हम 20 ही देते हैं, 30 भी देते हैं, 50 भी देते हैं, वो हमारा रिटेल काउंटर से है, ये प्रोडेक्शन हाउस है, तो हम वो उपलब्द करा देते, उसमें प्रोब्लम नहीं है। समय पहले क्या एक किसान डारेक्ट वो देता था, तो मैं लगा, क्यों जरूरत पड़ी सीडलिंग की? देखी, डारेक्ट सोइंग जो जमीन में हम कोई भी सीड लगाते हैं, पहली बात तो यह है कि सीड लगाने का बहुत सारे तरीके हैं, वो सब को पूरे तरीके नहीं पता, दूसरा उस टाम जमीन में बहुत सारे जब सीड डालते हैं, तो उसमें जर्मिनेशन के बहुत सार बहुत आगी सीड में लग बग लाख रुपे किलो पचाहजार रुपे किलो इससे सस्ता कोई सीड है नहीं वो खिसान के लिए बहुत बड़ी चुनोती है कि उसका सीड मर जाता है उसके बाद उसको बहुत महेंगा हो जाता है ठीक है मैं उनको इसी तरह से लोगों को कि आठर काया बैंगन का सब भी सब्सीं के आप पॉद लगा रहे हैं उसके साथ ही में देख रही हूं कि आपने फ्लावरिंग प्लांट्स है उनकी पॉद भी आप तैयार कि है कौन कौन से आप हमें प्लीज एक बार दिखा सकते हैं देखिए मैं अभी दिखाता हूं अभ वोगों को पैसन है कि अश्टावरी घर पर युगा है और अच्छी च्टावरी खाएं तो यह विल्कुल इसके अलावा सब्जीयों में यह चपल कद्दू बोल दो यह इस तरह के जो प्लांट से है यह हमारे पास है चपल कद्दू बोलते हैं यह खर्बूजा है इस तरह से अगे अप आएंगे तो फ़लावर में जैसे ये फ़लावर के गॉम्फरिना हो गया यह तुरई हो गी है शारी हाइब्रिड सेंगे वी एन नार की अच्छी क्वालट टी के शीड है और आगे आप आएंगे चिली हैं यह जो होट चिलीज होती है, छोटे टाइप की, यह बहुत सारी अच्छी क्वालिटी की चिलीज है, आप देखेंगे, इसमें रूट वगएरा बहुत अच्छी तरह डवलप हुआ है, तो इस तरह के सारे प्लांट आप आगे भी जाएंगे, यह इदर आपका पंपकिन है, और बहार हमारा बिरिंजल है, टमेटो है, वो सभी तरह के हम प्लांट उगाते हैं यहां पर, तो कितना बड़ा प्लांट आप प्रुवाइड कराते हैं? यह देखेंगे, बेसिकली ट्रे हैं, यह ट्रे होती है, यह लगाने लायक ट्रे हैं, आप देखेंगे, बिल्कुल ह अगर किसानों की बात करें तो किसान कितना आप से संपर कर रहा है इस चीज के लिए देखिए किसानों का तो हमारा लगबग पैन इंडिया सप्लाई है महाराष्ट और साउथ को छोड़ कि महाराष्ट में बहुत सारी नर्श्रिया है तो वहां के किसान नहीं आते बाकि हमार यहां से पूरा राजस्तान है पंजाब है उत्तरपरदेश है मद्ध्य पर देश तक हमारी सप्लाई है हरियाना तो हाई उसमें तो ऐसी बात नहीं हं हम अकेले हैं बहुत सारी नर्श्रियां है बहुत सारे लोग इस पे काम कर रहे हैं वैजी टेवल पे और लोग भी काम क ताकि उसके बाद में उसका पौधा अच्छे से गुरू कर पाई देखिए मैं किसानों के लिए तो हमें का लग अडवाईजरी है उनको पहले सोईल की ट्रीटमेंट के बारे में बता जिते हैं कि सोईल को किस तरह से आपने चेक करना है कितना खाद अगर आप खुले में खेती कर रहे हैं अगर आप खुले में खेती कर रहे हैं ओपन बैड पे कर रहे हैं तो उसमें लोगों को एक्चल में पता है ही नहीं होता है कि हमारे खेत को यूरिया की जरूत है या फासफोरुस की जरूत है पता नहीं होता वो अन्नैसेसरी डालता रहता है तो हम यह लोगों को समझाते भी है जब आते हैं कि सबसे पहले आप जमीन का टेस्ट करा हैं उनमें कितनी फासफोरुस है कितना नाइट् तो अगर हम किचन कार्णिंग को भी कहते हैं कि सोईलेस मीडिया हो हलका मीडिया हो जो आपकी छट पे मिट्टी ना ले जाए आप मिट्टी कहां से लाएंगे सहरो में तो यह बैग्स हमारे पास होते हैं हमले बल और हम इजिली उनको प्रवाइड कर देते हैं और वह मल्टी इसका आप सालों तक उसको यूज करो केवल उसमें आप अपना मैंनियोर मिक्स करते रहो हर बार उसमें वर्मी कमपोष्ट वर्मी कुलाइट परलाइट यूज करते रहो और कोई प्रोब्लम नहीं आती उसमें कभी भी जैसा किसार आपने पताया था कि बीज उगाना सच में एक चुनोती भरा काम रहता है लेकिन आप से पूछना चाहूंगी कि आप किस तरीके से बीज उगाते जिसके बाद वो इतने लंबी टाइम तक अच्छी से सर्वाइब करते अच्छी से ग्रोव करते हैं देखिए मैं आभी आपको दिखाता हूँ यह हमारा मीडिया है यह जो मीडिया है इसमें आप गोर से देखेंगे इसमें कोकोपिट्स हैं परलाइट्स हैं वर्मिकुलाइट्स हैं और इसके अंदर फंगिसाइड एडिड कर दिया गया और की ओपाद सिथ जर्मिनेशन के लिए जर्मिनेशन के तेम नहीं पर दिया जाएगा जर्मिने के बाद हम इसको टरनल में पाली आउस में ले जाएंगे आभी टाइम टु टाइम इसमें फंगिशाइड थी जो इसको जुरूरत हैं नाइट्रोजन फासफोरवस यह पोटास लेकिन ज्यादा तर ऐसा होता है जल गया, मर गया, क्या वो कारण रहते हैं, क्या आप यहाँ पर किस तरह किसे temperature कितना देते हैं? मैं वही बताता हूं, समर के चैलेंजी जलग है, सर्दियों के चैलेंजी जलग है, समर में हमें क्या होता है कि नेट हाँस इस तियार करने होते हैं, जो आप देख रहे हैं, उपर यह नेट हाँस हैं, नेट हाँस में हम पूरा इसको किस तरह से temperature को कम कर सकते हैं, धूप ना लगे temperature कम से कम रहे तो यह summer के लिए net house is proper हम ready करते हैं सर्दियों में हमें क्या जरूत होती है सर्दियों में सर्दी जादा होती है तो उसके लिए हमें poly house की जरूत पड़ती है उसमें temperature लगबग 15-20 degree temperature maintain करके रखते हैं अभी जो temperature हमारा 30-35 तक temperature maintain रहेगा net house के अंदर देखिए जो आप बता रहे थे अभी temperature का बड़ा issue होता है temperature के challenges क्या है अभी देख रहे है टरनल हमने पूरी कवर किये black net से यह हमारा first stage का germination है अभी यह ब्रिंजल हमने उगाया है आप ब्रिंजल को देखेगा अभी यह two lips दो ही लीफ है थर्ड लीफ इसमें आ रहा है अभी अभी अगर यह temperature अभी का देखे तो हम 40 degree के आसपास temperature है अगर हम इसको open रख देंगे तो शाम तक खतम हो जाएगा अभी हमने इसको temperature मेंटेन करने के लिए पूरा black net इसमें हमने लगाया हुआ है और यह पूरा इसमें पूरा बैड के अंदर आप देखेंगे आप देखें क्योंकि धूप में भी हमें भार ओपन में इसलिए रखना पड़ता है कि प्लांट को अगर हम अंदर ही रखेंगे तो यह पूरा बहुत बढ़ा हो जाएगा लंबा हो जाएगा अभी है यह फुल साइज के मैच्योर हो चुकि है इसको हाड़निंग के लिए रख है हाड़ स्टेज थी यह फर्स्टेज ओफ टमाटो है टमाटो की पहली स्टेज है यह भी टू लीव से अभी इसको भी अमने धूप में इसलिए रख है ताकि यह पूरा हाड़ हो जाए हाड़निंग हो जाए यह प्लांट मरे ना खेत में जाके फिल्ड में जब तब तब हम और इसको कवर दिन में इसलिए करते हैं कि टैंपरेचर से बचाए शाम को इसको उपन कर देंग सुबह और शाम तो दोस्तों आपने देखा किस तरीके से अशोक जी जो है किचिन गाड़निंग हो गई फार्मिंग हो गई उसको असान करते जा रहे हैं क्योंकि उसकी को दें मर जाते हैं तो वह सभी का सॉलीशन यह वीडियो थी तो मुझे लगता है कि यह सारी जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी अगर यह सारी जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्य झाल